हेलो ट्रेडर्स, I hope आज का भी दिन आप सभी लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन बीता होगा, क्योंकि आज मैक्सिमम intraday स्टॉक के अंदर हम लोग को अपना ट्रेड इनिशिएट करने का मौका मिला है और सभी के अंदर हमारे जो टारगेट्स है वो सक्सेसफुली अचीव हुए हैं। तो चलिए हमेशा की तरह सबसे पहले हम लोग उन्हीं स्टॉक्स को डिस्कस कर लेते हैं जिसकी एनालिसिस मैंने आप लोगों के साथ आज के intraday सेशन के लिए शेयर किया था। तो आज ऑलमोस्ट हर एक intraday स्टॉक के अंदर हम लोग को ट्रेड इनिशिएट करने का मौका मिला है। मेरा सबसे पहला intraday स्टॉक था सेंट्रल यूनियन बैंक, जहां पर हम लोग को एक परफेक्ट ब्रेकआउट देखने का मौका मिला। Then after हम लोग देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छी तरह से ये रीटेस्टिंग किया है और उसके बाद अपने सारे टारगेट्स को बहुत ही इजीली अचीव किया है। मेरा अगला intraday स्टॉक था आरसीएफ। यहाँ पर ट्रेडर्स मैंने आप लोगों को कल बतलाया था कि 145 के नीचे में हम लोग इसको सेल कर सकते हैं। एक बहुत ही शानदार ब्रेकडाउन देखने का मौका मिला लगभग साढ़े दस बजे के आसपास में और उसके बाद ये भी अपने सारे टारगेट्स को बहुत ही इजीली अचीव किया है। मेरा अगला intraday स्टॉक था इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन। यहाँ पर भी हम लोगों ने सेल साइड में अपने ट्रेड को प्लान किया था। एक बहुत ही शानदार ब्रेकडाउन यहाँ पर भी देखने का मौका मिला और रीटेस्टिंग के बाद में ये भी अपने सारे टारगेट्स को बहुत ही इजीली अचीव किया है। मेरा अगला intraday स्टॉक था एबीएफआरएल, जिसके अंदर हम लोगों ने बाई साइड में अपने ट्रेड को प्लान किया था। एक परफेक्ट ब्रेकआउट यहाँ पर भी हम लोग को देखने का मौका मिला और उसके बाद ये भी अपने सारे टारगेट्स को बहुत ही सक्सेसफुली अचीव किया है। मेरा अगला intraday स्टॉक था महिंद्रा एंड महिंद्रा फाइनेंस। इसके अंदर अगेन हम लोग को एक बहुत ही शानदार ब्रेकडाउन देखने का मौका मिला और उसके बाद ये भी अपने सारे टारगेट्स को बहुत ही इजीली अचीव किया है। मेरा अगला intraday स्टॉक था पीसीबीएल। यहाँ पर हम लोगों ने बहुत ही हायर टारगेट प्लान किया हुआ था लगभग दो परसेंट का और हम लोग देख सकते हैं कि ब्रेकडाउन आने के बाद में ये भी अपने सारे टारगेट्स को बहुत ही इजीली अचीव किया है। मेरा अगला intraday स्टॉक था एक्साइड इंडस्ट्रीज। यहाँ पर भी ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक अच्छा सा ब्रेकडाउन आने के बाद में रीटेस्टिंग हुआ और उसके बाद ये भी अपने सारे टारगेट्स को बहुत ही इजीली अचीव किया है। मेरा अगला intraday स्टॉक था इंडियन होटल्स। इसके अंदर हालांकि मैंने आप लोगों के साथ बाई साइड का intraday लेवल शेयर किया था, लेकिन ट्रेडर्स कल के वीडियो में मैंने आप लोगों को क्लियरली बताया था कि 585 के नीचे में कैंडल क्लोजिंग आने के बाद में हम लोग यहाँ पर सेल साइड में भी अपने ट्रेड को इनिशिएट कर सकते हैं। एक बहुत ही शानदार कैंडल का क्लोजिंग यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि देखने का मौका मिला। Then after retesting के बाद में इसके अंदर भी एक बहुत ही खूबसूरत सा फॉल हम लोग को देखने का मौका मिला है। मेरा अगला intraday स्टॉक था आरती इंडस्ट्रीज। यहाँ पर हम लोगों ने सेल साइड में अपने ट्रेड को प्लान किया था और इसके अंदर भी ब्रेकडाउन आने के बाद में हमारे सारे टारगेट्स बहुत ही सक्सेसफुली अचीव होते हुए नजर आए हैं। इसके अलावा ट्रेडर्स हायर प्राइस रेंज में रैमको सीमेंट्स और हिंदुस्तान यूनिलीवर का चार्ट एनालिसिस मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था। रैमको सीमेंट्स के अंदर हम लोगों ने दोनों साइड में अपने ट्रेड को प्लान किया हुआ था। सेल साइड में एंट्री प्लान करने का मौका मिला और उसके बाद बहुत ही अच्छा सा intraday फॉल यहाँ पर जनरेट होते हुए नजर आया है। और इसके साथ साथ हिंदुस्तान यूनिलीवर के अंदर हम लोगों ने बाई साइड में अपने ट्रेड को प्लान किया था। देख सकते हैं कि इस तरह के वीक मार्केट में भी एक बहुत ही खूबसूरत सा ब्रेकआउट देखने का मौका मिला। Then after retesting हुआ और उसके बाद ये भी अपने टारगेट को बहुत ही सक्सेसफुली अचीव किया है। तो ओवरऑल तेरह intraday स्टॉक का एनालिसिस मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था, जिसमें से ग्यारह intraday स्टॉक के अंदर हम लोग को एंट्री प्लान करने का मौका मिला है और सभी के अंदर हमारे जो टारगेट्स है वो सक्सेसफुली अचीव हुए हैं। जिस स्टॉक के अंदर हम लोगों ने बाई साइड में अपने ट्रेड को प्लान किया हुआ था, जैसे कि ABFRL, Central Union Bank, Hindustan Unilever, इन तीनों के अंदर हम लोगों को बहुत ही बेहतरीन ब्रेकआउट देखने का मौका मिला है। जितने intraday स्टॉक के अंदर हम लोगों ने सेल साइड में अपने ट्रेड को प्लान किया हुआ था, आज सभी के अंदर एक परफेक्ट ब्रेकडाउन देखने का मौका मिला है।
और proper traders maximum intraday stock के अंदर हम लोगों को रीटेस्टिंग भी देखने का मौका मिला है, यानी कि बहुत ही इजीली हम लोग इन सारे intraday stocks के अंदर अपने ट्रेड को प्लान कर सकते थे। तो आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आप लोगों ने इन सारे intraday stocks में से आज कितने intraday stocks के अंदर अपने ट्रेड को इनिशिएट किया था और ओवरऑल आज का दिन आप लोगों के लिए कैसा बीता है। मुझे ये देख करके थोड़ा सा शौक लगा था क्योंकि आज मैंने आप लोगों के लिए अपने टेलीग्राम चैनल पर एक पोल भी क्रिएट किया हुआ था कि कितने लोग आज प्रॉफिटेबल है, लेकिन ट्रेडर्स ये बहुत ही ज्यादा शॉकिंग है कि 47% लोगों ने आज भी लॉस बुक किया है। I don't know how. आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा क्योंकि किसी भी intraday स्टॉक के अंदर हम लोगों का आज एक भी स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ है। तो आई होप ट्रेडर्स आप सभी लोगों को मेरी एनालिसिस के साथ साथ जो एक्यूरेसी है वो पसंद आ रही होगी। इसीलिए मैं चाहूंगा कि अगर अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। इसके साथ साथ अगर आप लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि बहुत ही ज्यादा मेहनत लगती है आप लोगों के लिए डेली इतने बेहतरीन intraday stocks को खोजने में। तो चलिए अब हम लोग डिस्कस कर लेते हैं उन स्टॉक्स को जिसे आप लोग कल के लिए अपने वॉच लिस्ट में ऐड करके रख सकते हैं और कल जिन स्टॉक्स के अंदर पोटेंशियली हम लोगों को कोई भी ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन देखने के लिए मिल सकता है। लेकिन उससे पहले मैं आप सभी लोगों को अपने लाइव क्लासेस के बारे में बतलाना चाहूंगा जिसे मैं 1 मार्च से स्टार्ट कर रहा हूं। तो अगर आप लोग भी stockmarket में इंडिपेंडेंट होना चाहते हैं, मेरी तरह ही खुद के लिए एनालिसिस करना चाहते हैं, तो फिर आप लोग लाइव क्लासेस को ज्वाइन करने के बारे में सोच सकते हैं। अगर कोई भी डाउट है या फिर कुछ पूछना चाहते हैं इसके रिगार्डिंग तो आप लोग स्क्रीन पर दिए हुए WhatsApp नंबर पर मुझसे पर्सनली कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। इस कोर्स के अंदर हम लोग बहुत ही ज्यादा डिटेल में stockmarket के बेसिक्स को सबसे पहले समझेंगे, देन आफ्टर हम लोग candle stick patterns, chart patterns, their uses, volume analysis, complete technical analysis, इसके साथ साथ कुछ intraday ट्रेडिंग और स्विंग ट्रेडिंग के लिए मिसलेनियस स्ट्रैटेजीज को भी जानने वाले हैं। और कोर्स के लास्ट वीक में हम लोग फंडामेंटल ओवरव्यू भी सीखने वाले हैं कि कैसे हम लोग किसी कंपनी को फंडामेंटली एनालाइज करते हैं। इसके साथ साथ हम लोग फ्यूचर एंड ऑप्शंस के बेसिक्स को भी बहुत ही अच्छी तरह से इस कोर्स में कवर अप करने वाले हैं। तो अगर आप लोग भी इस मार्च को नॉलेजेबल बनाना चाहते हैं तो आप लोग लाइव क्लासेस में अपना इनरोलमेंट करवा सकते हैं, क्योंकि आई जेन्युइनली थिंक कि एक बेहतरीन एनालिसिस के साथ साथ एक बेहतरीन एग्जीक्यूशन का होना भी बहुत ही ज्यादा जरूरी है अगर हम लोग को एक प्रॉफिटेबल या फिर सक्सेसफुल ट्रेडर बनना है तो। और अपना एग्जीक्यूशन सुधारने के लिए हम लोग को लर्निंग के ऊपर में भी फोकस करना होगा, क्योंकि आज भी हम लोग देख सकते हैं कि इतनी बेहतरीन एनालिसिस के बाद भी बहुत से ऐसे लोग भी हैं जिन्होंने आज लॉस में अपने दिन को खत्म किया है। तो चलिए ट्रेडर्स, अब हम लोग कल के लिए कुछ बेहतरीन intraday stocks को डिस्कस कर लेते हैं। तो कल के लिए मेरा सबसे पहला intraday स्टॉक रहेगा अशोक लीलैंड। यहाँ पर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि ये जो जोन है वो कंटिन्यूअसली इसके लिए एज ए सपोर्ट का रोल प्ले कर रहा है। और सबसे बड़ी बात यह है कि इसकी जो एनालिसिस है वो डेली टाइम फ्रेम पर है और आज बहुत दिन के बाद हम लोग देख सकते हैं कि ये 200 डे मूविंग एवरेज के नीचे में आकर के क्लोजिंग दिया है। तो ऐसे में कल अगर ये 169 के क्रूशियल लेवल को ब्रेक करता है तो एक अच्छा सा intraday फॉल हम लोग को अशोक लीलैंड के अंदर देखने के लिए मिल सकता है। कल के लिए मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा करूर वाइसिया बैंक। यहाँ पर हम लोग को एक बहुत ही शानदार कप और हैंडल पैटर्न का फॉर्मेशन होते हुए नजर आ रहा है। हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही अच्छे रैली के बाद में स्टॉक बहुत ही अच्छी तरह से कंसोलिडेट भी कर चुका है। तो ऐसे में कल अगर ये अपने।
इस नेकलाइन को ब्रेक करता है, कैंडल का क्लोजिंग हम लोग को इसके ऊपर में देखने के लिए मिलता है, तो एक अच्छा सा intraday मोमेंटम हम लोग इसके अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा एनएमडीसी। यहाँ पर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि ये जो जोन है वो इसके लिए बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का रोल प्ले कर रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपने इस क्रूशियल जोन का ब्रेकडाउन देता है तो एक अच्छा सा intraday फॉल यहाँ पर भी कैप्चर करने के लिए मिल सकता है। मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा डी लिंक इंडिया। यहाँ पर हम लोग को एक बहुत ही शानदार कप और हैंडल पैटर्न का फॉर्मेशन होते हुए नजर आ रहा है। आज हम लोग देख सकते हैं कि इस तरह के वीक मार्केट में भी इसके अंदर एक बहुत ही हायर वॉल्यूम पर हम लोग को बाइंग स्ट्रेंथ देखने का मौका मिला है। तो ऐसे में कल अगर ये 315 के क्रूशियल लेवल को ब्रेक करता है तो ये जो गैप यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं इसको फिल करने का ट्राई कर सकता है। तो इसीलिए डी लिंक इंडिया को भी आप लोग जरूर अपने रडार पर रखिएगा। हालांकि ट्रेडर्स इसके अंदर जनरली वॉल्यूम थोड़ा सा कम रहता है, तो ऐसे में ट्रेड लेने के बाद में अगर ये बहुत ही ज्यादा देर तक टारगेट अचीव नहीं करता है तो उस केस में आप लोग कॉस्ट टू कॉस्ट इसके अंदर से एग्जिट कर सकते हैं। कल के लिए मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा टाटा पावर। इसके अंदर हमारी जो एनालिसिस है वो आवरली टाइम फ्रेम पर है। आवरली टाइम फ्रेम में ये अपने इसी जोन पर आकर के लगातार सपोर्ट लेते हुए हम लोग को नजर आ रहा है। आज इसके अंदर भी एक अच्छा सा intraday फॉल हम लोग को देखने का मौका मिला है। तो कल अगर ये अपने आज की इस लो को ब्रेक करता है तो एक और अच्छा सा intraday मोमेंटम हम लोग कैप्चर कर सकते हैं। मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा लॉरस लैब्स। यहाँ पर हम लोग को एक बहुत ही शानदार inverse head and shoulder pattern का फॉर्मेशन होते हुए नजर आ रहा है। स्टॉक के अंदर हम लोग देख सकते हैं कि आज ऑलरेडी हम लोग को एक बहुत ही अच्छा सा ब्रेकआउट भी देखने के लिए मिल चुका है और यहाँ पर कहीं ना कहीं एक अच्छा सा कॉन्सोलिडेशन भी हो चुका है। तो ऐसे में कल अगर ये अपने इस क्रूशियल नेकलाइन को ब्रेक करता है तो एक अच्छा सा intraday मोमेंटम हम लोग इसके अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा कोल इंडिया। यहाँ पर हम लोग को एक बहुत ही शानदार हेड एंड शोल्डर पैटर्न का फॉर्मेशन होते हुए नजर आ रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपने इस नेकलाइन को ब्रेक करता है, कैंडल का क्लोजिंग इस सपोर्ट के नीचे में देखने के लिए मिलता है तो एक अच्छा सा intraday फॉल हम लोग इसके अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। और कल के लिए हम लोग एक बार फिर से इंडियन बैंक को भी अपने रडार पर रखेंगे, क्योंकि आज मॉर्निंग सेशन में भले ही यहाँ पर हम लोग को एक अच्छा सा intraday फॉल देखने का मौका जरूर मिला था, लेकिन उसके बाद इसके अंदर एक बहुत ही शानदार रिकवरी भी देखने के लिए मिला है और कहीं ना कहीं ये फिर से आकर के अपने इसी रेजिस्टेंस के आसपास में क्लोजिंग देते हुए नजर आ रहा है। तो कल हल्का सा कॉन्सोलिडेशन होने के बाद में अगर यहाँ पर हम लोग को एक ब्रेकआउट देखने का मौका मिलता है तो फिर एक अच्छा intraday मोमेंटम हम लोग इसके अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। इसके साथ साथ कल के लिए हम लोग बीपीसीएल को भी अपने रडार पर रखने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पर भी हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही शानदार ट्रायंगल पैटर्न का फॉर्मेशन होते हुए नजर आ रहा है। अगर हम लोग यहाँ पर ध्यान से देखेंगे तो एक बहुत ही खूबसूरत सा इनवर्स कप और हैंडल पैटर्न का भी फॉर्मेशन होते हुए नजर आएगा। तो ऐसे में कल अगर ये अपने इस क्रूशियल सपोर्ट का ब्रेकडाउन देता है तो एक अच्छा सा intraday फॉल हम लोग इसके अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। लेकिन अगर कल इस स्टॉक के अंदर स्ट्रेंथ नजर आता है और ये ऊपर में आकर के अपने इस क्रूशियल रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है तो फिर बाइंग साइड में भी हम लोग को एक अच्छा अपॉर्चुनिटी क्रिएट होते हुए नजर आ सकता है। मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा रेट गेन। यहाँ पर भी हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही शानदार हम लोग को कप और हैंडल पैटर्न का फॉर्मेशन होते हुए नजर आ रहा है। स्टॉक के अंदर लास्ट के intraday सेशन में एक बहुत ही अच्छे वॉल्यूम के साथ में बाइंग स्ट्रेंथ भी देखने का मौका मिला है। तो ऐसे में कल अगर ये अपने इस क्रूशियल रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है तो एक अच्छा सा intraday मोमेंटम यहाँ पर भी कैप्चर करने के लिए मिल सकता है। इसके साथ साथ ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि ये जो जोन है वो कंटिन्यूअसली इसके लिए सपोर्ट का रोल भी प्ले कर रहा है और आज यहीं से इसके अंदर एक अच्छा बाइंग हम लोग को देखने का मौका मिला है। तो कल अगर इस स्टॉक के अंदर वीकनेस रहता है और ये नीचे में आकर के 812 के क्रूशियल लेवल को ब्रेक करता है तो एक अच्छा सा intraday फॉल हम लोग को सेलिंग साइड में भी देखने के लिए मिल सकता है। और कल के लिए हायर प्राइस रेंज में अगर आप लोग चाहे तो एचसीएल टेक और इंडिया मार्ट को अपने रडार पर रख सकते हैं, क्योंकि एचसीएल टेक के अंदर हम लोग देख सकते हैं कि ये अपने सपोर्ट के आसपास में आकर के क्लोजिंग दिए हुए है। बहुत ही ज्यादा दिन से ये अपने सपोर्ट को रिस्पेक्ट देते हुए नजर आ रहा है। तो ऐसे में कल ब्रेकडाउन आने पर हम लोग यहाँ पर भी अपने ट्रेड को इनिशिएट कर सकते हैं। सिमिलरली इंडिया मार्ट के अंदर हम लोग को एक बहुत ही शानदार हेड एंड शोल्डर पैटर्न का फॉर्मेशन होते हुए नजर आ रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये 2640 के क्रूशियल लेवल को ब्रेक करता है तो एक अच्छा सा intraday फॉल हम लोग इंडिया मार्ट के अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। तो एचसीएल टेक का लेवल्स मैं आप लोग के लिए यहाँ पर मेंशन नहीं कर रहा हूँ, आप लोग खुद से इस स्टॉक को एनालाइज करके इसके लेवल्स को नीचे कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं। तो कल के लिए आप लोग इन सारे intraday stocks को अपने रडार पर रख सकते हैं। आई होप आप लोगों को मेरी एनालिसिस पसंद आई होगी। आप लोग अपना फीडबैक नीचे कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। धन्यवाद।